अलमान खुर्शी शेशी धरूर समर्थन देकर आए और मुझा आश्चर होता है कभी-कभी सिलेक्टिव चुप्पी होती है आज सुबस से सारी टीवी चैनल दिखा रहे हैं ताहीर जो आमाद्मी पार्टी का कॉर्पर्टर है जिन पर पहले भी हिंसा जो 20 डिसेंबर को ही उसका भी वो एफायर दर्ज है उनके घर में पूरा असला मिला है पूरे दंगे की तैयारी मिली है उस पर कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी चुप है कॉंग्रेस के विधायक उन्होंने कहा था वो अभी आमाद्मी पार्टी में है तो आमाद्मी पार्टी के अभी विधायक है उन्होंने कहा कि आपको टोपी पहनने को मना होगा कहा है यह उकसाना नहीं तो क्या था जिन्ना वाली आजादी शाहिन बाग से नारे लगे यह उकसाने वाला नहीं तो क्या था सो करोड अगर है तो पंधरा करोड उनको भारी पड़ेंगे यह उकसाना नहीं है तो क्या है और असाम को अलग करना पड़ेगा यह भी तो उकसानी वाली चीज से उस पर ना कॉंग्रेस बोल रही है ना आमाद्मी पार्टी बोल रही है और हिंसा के माहौल में शांति कायम करनी की अपनी ड्यूटी भूल कर राजनीती कर रहे हैं हम इसे राजनीती की भर्चना करते हैं और दो उलेक मुझे करने हैं जिस हिंसा में एक आई-बी के ऑफिसर अंकित शर्मा और पुलिस के एक हेड कॉंस्टिबल रतनलाल इनकी शहादत होती है DCP, ACP जक्मी होकर हास्पिटल में भरती होते हैं 56 पुलिस जक्मी होते हैं पुलिस पर हामला किया गया और इतना सब हुआ तो भी हम देख रहे हैं कि यह पार्टी अच्छुप है उस पर ज्यादा बोल नहीं रहें इतने पत्रकारों कर हमले हुए है हमारी तो मैं तो सुचना प्रसारण मंत्री हों तो मुझे बहुत दुख है इसका कि पत्रकारों को भी बक्षा नहीं किया और ऐसे में पत्रकारों का वाइलन्स पुलीस पर हमले ताहीर के घर में असला मिलना अमानतुल्ला का बयान जिन्ना वाली आजारी की मांग सो कोरोड पंध्रा कोरोड का एक धंकाना अंदाज इसके बारे में चुप्पी करोगे और बीजे पी सरकार को सवाल पूछोगे जिन्नोंने शांती भी कायम की है जाज भी चल रही है तेजी से चल रही है और दोशी निश्चित साबित होंगे और इसमें आपका बयान की इस पार होगा या उस पार होगा क्या मतलब है आरपार की भाशा आप बोल रहे हैं जिससे एक की भी नागरिक्ता नहीं जाने वाले है और इसलिए भारतिय जंतापाठी की भूमिकातो प्रधान मंत्री ग्रह मंत्री रक्षा मंत्री और सभी हमारे अध्यक्षा और नेताओं ने हमेशा रखी है हम सर्व समाज को एक नजर से लेखते हैं लेकिन इस तरह का जो सारा प्रियास चल रहा है यह राजनीती है ओछी राजनीती है हम इसकी बर्चना करते है friends the situation after two days violent incidents in northeast Delhi are under control the arrests have been made the inquiry is fast-tracked and I am very sure that this will bring out the real culprits behind this violence in such a situation the duty of all political parties and everybody has to be to consolidate peace to have dialogue with people but we what we are seeing those who got elected from the area from where the violence has been reported they are absent from the scene and who started this this is not two-day violence it was pot was put on boiler for two months on 14 December after three days of passing of CAA Congress said the rally at Ramlila Maidan and in that Congress President Sonia Gandhi said now we have to decide is par ya us par is it not instigation Priyanka said hundreds of thousands of people will be put behind bar is it not misinterpretation and is it not instigation Rahul said aap daromat Congress aapke saath hai and Manish Shankar went to Pakistan and said many things and went to Shahin Bagh also Salman Khurshid Shashi Tharur